Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो भाई साहब, हम लोगों ने Amendment लेक्चर पढ़ना चालू किया था। दो Amendment लेक्चर हो गए। पहला Amendment लेक्चर जो था that was related to your assessment procedure, बहुत ही बड़ा लेक्चर था, आपको लग के देख के लगा होगा यार इतना बड़ा लेक्चर है। दूसरा amendment lecture was related to the like जिसमें बहुत सारे टॉपिक हमने कैपिटल गेन कवर किया था ऑलमोस्ट। उसके बाद जो बाकी छोटे छोटे टॉपिक्स में अमेंडमेंट्स थे वो सब कवर किए। उसके बाद आज हम बात कर रहे हैं तीसरे Amendment लेक्चर की, that is related to your international taxation. और मैंने आपको बोला था ये Amendment लेक्चर बहुत ही छोटा रहने वाला है क्योंकि इंटरनेशनल टैक्सेशन में कोई ज्यादा Amendment नहीं है। तो चलिए सबसे पहले मैं बात कर दूं, आपका जो ट्रांसफर प्राइसिंग पहला टॉपिक है, in that topic there is no amendment at all. उस टॉपिक में कोई भी Amendment नहीं है। In the transfer pricing topic there is no amendment. अगर अपन बात करेंगे नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन की, तो नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में कुछ अमेंडमेंट्स है, वो क्या क्या है आज अपन डिस्कस करेंगे। तीसरा डीटी डबल ए वाला टॉपिक है, उसमें कोई भी Amendment नहीं है। In the DT double A topic there is no amendment. तो अपन स्टार्ट करेंगे सीधा टॉपिक नंबर फोर सबसे पहले, that is authority of advance ruling, या जिसको हम एडवांस रूलिंग बोलते हैं। इस टॉपिक में Amendment है और मेरे को लगता है तीन चार मार्क का छोटू सा क्वेश्चन है वो इस टॉपिक से आ सकता है। तो सबसे पहली चीज इस टॉपिक में क्या Amendment है, तो मैं बताऊं, पहले जो हुआ करता था that was authority of advance ruling, जो ए आर होता था अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग, इस अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग को इन्होंने बंद कर दिया है। एक तो तुम्हारा सेटलमेंट कमीशन टॉपिक है वो तो पूरा ही बंद हो गया, सेटलमेंट कमीशन को उन्होंने हटा दिया है। अब इन्होंने क्या किया, जो अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग था ना, इस अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग की जगह इन्होंने एक नई अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूट की है जिसको बोला जाता है board of advance, board for advance ruling. Means पहले एआर हुआ करता था, अब उन्होंने बीआर कर दिया बार। तो पहले एआर, अब हो गया बार। ये अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग जो था वो काम करेगा, फंक्शन करेगा कब तक पता है? अप टू थर्टी फर्स्ट अगस्त 2021 तक। सो अप टू थर्टी फर्स्ट अगस्त 2021 तक अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग काम करेगा और उसके बाद फर्स्ट सितंबर और 2021 तक, फर्स्ट सितंबर 2021 से मींस ऑन और आफ्टर फर्स्ट सितंबर 2021 है, ये बार काम करेगा। तो इस टॉपिक में आपको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, पहले अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग और दूसरा उसके बाद बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग। तो दोनों में क्या फर्क है, एक बात बताऊं, पहला फर्क तो आपको पता है, अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग का जजमेंट आता था, उसके अगेंस्ट में आप कहीं पे भी अपील में नहीं जा सकते थे और जो भी जजमेंट होता था वो बाइंडिंग होता था, you can not make the appeal. लेकिन बीएआर का जो जजमेंट आएगा उसके अगेंस्ट में आप अपील में जा सकते हो। अपील में कहां जा सकते हो, कैसे जा सकते हो, वो मैं आपको सिखाने वाला हूं आज के लेक्चर में। तो सबसे पहले मैं बता दूं, पहला चेंज आप ये याद रखेंगे, पहले अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग हुआ करता था जो कि 31 अगस्त 2021 तक काम करेगा। उसके बाद 1 सितंबर 2021 से अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग की जगह BAR that is the bar काम करेगा, बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग। अब एक बात समझना, सबसे पहली सेक्शन 245 एन होती है, वो ये बोलती है कि अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग या फिर like board of advance ruling जो है उसके पास में आप कब जा सकते हो। तो यहाँ पे सेम वो का वो है, कोई भी चेंज नहीं है। एक नॉन रेजिडेंट जा सकता है, रेजिडेंट जा सकता है जो नॉन रेजिडेंट की लाइबिलिटी पूछने के लिए, या फिर रेजिडेंट जा सकता है जो अगर कोई ऐसा ट्रांजैक्शन में एंटर कर रहा है जो ट्रांजैक्शन की वैल्यू थ्री हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड करोड़ या उससे ज्यादा है तो उस केस में वो जा सकता है। उसके बाद में कोई भी रेजिडेंट पर्सन जो है वो स्पेसिफाइड रेजिडेंट पर्सन जा सकता है, public sector company, public sector undertaking, और कोई भी रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट ये पूछने के लिए जा सकता है कि उस पर गार लगेगा या नहीं। तो जो पांच चीजें जो पहले थी वो के वो है, कोई फर्क नहीं है यहाँ पे। यहां से तुम्हारा क्या क्या फर्क है वो चालू करेंगे। सबसे पहले जब आप application to authority of advance ruling या बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग को करोगे तो एप्लीकेशन कैसे करना है। तो एप्लीकेशन करने के लिए एक बात बताऊं, जैसे ही आपने एप्लीकेशन किया उसको 30 डेज में आप विड्रॉ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ही एप्लीकेशन किया 30 डेज में विड्रॉ कर दीजिए। और आपको क्या करना पड़ेगा, क्वाड्रुप्लिकेट करना पड़ेगा, मीन चार कॉपी में आपको एप्लीकेशन करना पड़ेगा, इन द फोर कॉपीज है वो आपको एप्लीकेशन करना पड़ेगा। इसमें फीस कितना लगता है, तो फीस के लिए ध्यान रखना, अगर कोई पब्लिक सेक्टर कंपनी है या फिर ऐसा पर्सन जो पॉइंट नंबर फाइव में दे रखा है, पॉइंट नंबर फाइव में दे रखा है जिसपे गार लगेगा या नहीं ये पूछने वाला पर्सन कि गार इज एप्लीकेबल और नॉट, तो उस केस में फीस है वो कितना टेन थाउजेंड लगेगा। अदरवाइज आपका जो फीस है if amount is up to hundred crore है ट्रांजेक्शन का तो उस केस में टू लाख, हंड्रेड टू थ्री हंड्रेड करोड़ है तो आपका फाइव लाख, और अगर थ्री हंड्रेड करोड़ से ज्यादा है तो टेन लाख तक का फीस लगता है। अब एक चीज समझना, यहां Amendment क्या हुआ, Amendment ये हुआ, पहला Amendment कि where an application for advance ruling is made before first September 2021, कि फर्स्ट सितंबर 2021 से पहले एप्लीकेशन कर दिया था, तो एक बात बताओ पहले एप्लीकेशन कहां किया होगा, अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग को किया होगा। अब एक बात समझना, and in respect of which no order of rejection application और no advance ruling has been pronounced before first September 2021। First September 2021 तक अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग ने कोई भी जजमेंट नहीं दिया था। Such application along with all the relevant record, document, material and file of the authority shall be transferred to the board for advance ruling and shall be deemed that record before the bar for all the purpose. It means क्या होगा, एक बात बताओ, बड़ा सिंपल सा है कि मैंने बोला अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग काम करेगा थर्टी फर्स्ट अगस्त तक, उसके बाद में फ्रॉम फर्स्ट सितंबर बार काम करेगा। सो, आपने application authority of advance ruling को किया था, लेकिन वहां पे क्या हुआ कि फर्स्ट सितंबर तक जजमेंट नहीं आया या ना रिजेक्ट किया एप्लीकेशन को, तो आपका जितना भी रहेगा ना डॉक्यूमेंट्स वगैरह, जितना आपकी पोटली रहेगी आपसे रिलेटेड जितने डॉक्यूमेंट्स वगैरह रहेंगे, that everything will be transfer to the board for advance ruling. वो बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग के पास में चला जाएगा और बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग है वो आपको जजमेंट देगा। अब एक बात समझना, प्रोसीजर क्या रहता है, तो प्रोसीजर सेम जो पैसा पहले था वैसा का वैसा प्रोसीजर बार के सामने भी रहेगा कि आप एप्लीकेशन करोगे, लेकिन अगर मान लो आपका केस ऑलरेडी कहीं पेंडिंग है तो आप एप्लीकेशन नहीं कर सकते, वो सब चीजें हैं वो यहाँ पे भी लगेगा करके, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज समझना, चेंजेस क्या है, तो चेंजेस में समझना यहाँ पे from first September 2021 the provision of this section shall have effect as if the word authority the word board for advance ruling has been substituted and the provision of this section shall apply mutatis mutandis of the uh, for to the bar as they apply to the authority of advance ruling। तो इस सेक्शन में जहां जहां पे अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग लिखा हुआ था उसकी जगह बार हो जाएगा, बाकी सेम प्रोसीजर वो ही फॉलो होगा। लेकिन एक बात समझना, यहां पे पॉइंट नंबर सिक्स और सेवन ये बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन निकालेगी कि बार का प्रोसीजर फेसलेस हो जाएगा। इन फ्यूचर जो बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग के सामने जो प्रोसीजर है that will be the faceless in the future. तो उसके लिए गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकालेगी और वो नोटिफिकेशन थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक निकाला जाएगा और उसका इफेक्ट देने के लिए कोई एक्सेप्शन वगैरह डालनी है तो वो भी डालेंगे। तो आगे जाके इन फ्यूचर जो बार का प्रोसीजर है that will be the faceless. उसके बाद में एक बात समझना, पहले क्या होता है, अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग का जो जजमेंट है ना वो बाइंडिंग होता है। किस पे बाइंडिंग होता था, या तो एक तो एप्लीकेंट पे, दूसरा जो income tax authority up to the level of CIT, और उसके बाद में जिन ट्रांजैक्शन से रिलेटेड आपने अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग का जजमेंट लिया उन ट्रांजैक्शंस पे बाइंडिंग होता था। लेकिन मैं बता दूं ये सेक्शन को हटा दिया है फर्स्ट सितंबर 2021 से, क्योंकि बार का जजमेंट बाइंडिंग नहीं है। बार के जजमेंट के अगेंस्ट में आप अपील में जा सकते हो। अब कहां पे अपील में जाते हैं वो अपन आगे देखेंगे। तो इन सिंपल वर्ड में आपको बताऊं, सिंपल वर्ड में ये बता सकता हूं मैं करके, ठीक है, कि अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग का जो जजमेंट है वो असेसी पे बाइंडिंग होता था, डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होता था, ट्रांजैक्शन पे बाइंडिंग होता था। बट ये सेक्शन को फर्स्ट सितंबर से हटा दिया है क्योंकि बार का जजमेंट है वो बाइंडिंग नहीं होगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे लिखा हुआ है इस सेक्शन में one four two forty five T है, उसमें इन्होंने बोला कि भैया where the authority of advance ruling find and representation made by the CIT, PCIT or otherwise that the advance ruling has obtained by the misrepresentation of the fact और फ्रॉड। अगर फ्रॉड करके अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग से आपने जजमेंट लिया तो उसको वॉइड एब इनिशियो डिक्लेयर कर सकते हैं। अब इन्होंने बोला कि यहाँ पे इस सेक्शन में पहले जहां जहां अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग था वो वहां पे बाहर हो जाएगा, तो इसमें कोई चेंज ऐसा है नहीं। अब एक बात समझना, अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग का कंपोजिशन कैसे होता था। अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग में आपको पता है चेयरमैन वाइस चेयरमैन होते थे, एक चेयरमैन होता था, उसके बाद वाइस चेयरमैन हो सकते थे एक से ज्यादा, रेवेन्यू मेंबर होते हैं, लॉ मेंबर होते हैं, ये एज वगैरह दे रखी थी, बहुत सारी चीजें हम पढ़ते थे। अब एक बात समझना, ये जो अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग तो अब रहेगी नहीं, तो इसके लिए ये जो सेक्शन है 245O, ये सेक्शन जो है वो फर्स्ट सितंबर 2021 से काम नहीं करेगी। मींस जो अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग है वो सीज टू ऑपरेट हो जाएगी फ्रॉम द फर्स्ट सितंबर 2021। तो आप बोलोगे फर्स्ट सितंबर 2021 से एप्लीकेशन किसके पास पे जाएगी, बार के पास पे जाएगी, और बार में फिर कौन रहेगा भाई? अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग में तो ये चेयरमैन रहते थे, चेयरमैन के क्वालिफिकेशन, वाइस चेयरमैन के क्वालिफिकेशन, यहाँ पे लॉ मेंबर और तुम्हारे क्या बोलते हैं रेवेन्यू मेंबर, इनके क्वालिफिकेशन वगैरह अपन याद करते थे। अभी भी याद करने हैं क्या? याद तो रखने पड़ेंगे क्योंकि थर्टी फर्स्ट अगस्त तक तो ये काम कर रहे हैं। फर्स्ट सितंबर से बार काम करेगा तो बार का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे रहेगा, बार जो है वो बार कैसे बनेगा, तो उसके लिए इन्होंने एक नई सेक्शन बनाई, that is board for advance ruling. अब ये बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग कैसे रहेगा, तो देखो The central government shall constitute one or more board for advance ruling as may be necessary for the giving advance ruling under this chapter on or after 1 September 2021. तो 1 सितंबर 2021 के बाद इसमें जो एडवांस रूलिंग देने के लिए वो बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग को कॉन्स्टिट्यूट करेगा, वो कॉन्स्टिट्यूट कौन करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें अपॉइंट करेगी जजेस को। अब कौन जजेस होगा, क्या होगा, अभी देखेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूट करेगी। दूसरी चीज, बार में कौन रहेगा? The bar shall consist of the two members, means दो मेंबर रहेंगे हर बार में, each being an officer not below the rank of the CCIT as may be nominated by the board. Board का मतलब यहां पे है CBDT, कि CBDT उसको नॉमिनेट करेगी और CBDT क्या करेगी पता है कि भैया हर बेंच में एटलीस्ट दो मेंबर रहेंगे और दो मेंबर जो CCIT level या उसके हायर लेवल के लोग रहेंगे, उससे लोअर लेवल के लोग नहीं रहेंगे। मींस टॉप मोस्ट ऑफिसर जो डिपार्टमेंट में थे ना, जो टॉप मोस्ट ऑफिसर रहते हैं, जो CCIT, PCCIT, DGIT, PDGIT, वो वाले लोग, उसमें से किसी को जो है वो बार का मेंबर है वो नॉमिनेट किया जाएगा। तो बार जो है अब कुल मिला के एक सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटी है, बट उसमें मेंबर कौन बनेगा करके, ठीक है, उसके जो मेंबर है वो दो मेंबर रहेंगे हर बार में करके, हो सकता है उसके बेंचेस लग सकती है बहुत सारी जगह, तो एक बार में दो मेंबर रहेंगे और दो मेंबर रहेंगे वो CCIT या उसके अपर वाली पोस्ट के रहेंगे, उससे लोअर पोस्ट के नहीं रहेंगे। तो देखो वहां पे जो होता था ना, क्या क्या होता था वहां, chairman, vice chairman, revenue member, law member, ये सब इनको हटा के इन्होंने बोला बार में क्या रहेंगे, दो CCIT लेवल या उसके हायर लेवल के पोस्ट के लोग रहेंगे। तो ये एग्जाम में छोटू सा क्वेश्चन दो तीन मार्क का आ सकता है कि how board will be the constituted. तो आपको ये लिखना पड़ेगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूट करेगी और सेंट्रल गवर्नमेंट एक से ज्यादा बोर्ड है वो कॉन्स्टिट्यूट कर सकती है, क्योंकि क्या होगा ना, बार की बहुत सारी बेंचेस कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, हो सकता है एक दिल्ली में है, एक मुंबई में है और आगे जाके फेसलेस हो जाएगा इन फ्यूचर करके, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, हर बार में दो मेंबर रहेंगे और दोनों CCIT रैंक या उसके हायर रैंक के रहेंगे, उससे छोटे रैंक के नहीं रहेंगे। अब अगर उसमें कुछ वैकेंसीज वगैरह हो जाती है, अगर मान लो कभी क्या होता है कि वैकेंसीज की वजह से फॉर एन एग्जाम्पल आपको कोई अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग ने जजमेंट दिया या फिर बार जो जजमेंट देगी, तो आप उसका जो कॉन्स्टिट्यूशन सही नहीं था उसकी वजह से आप उसको इनवैलिड डिक्लेयर नहीं करा सकते, उसकी वजह से आप उसको इनवैलिड डिक्लेयर नहीं करा सकते। तो ये अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग के लिए लगता था, अब ये बार के लिए भी लग जाएगा। ये वाला क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेगा, मुझे ये लगता है कि ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपको एग्जाम में मिलेगा। देखिए अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग का जो जजमेंट आता था ना, उसके अगेंस्ट में आप कहीं पे भी अपील में नहीं जा सकते, बट बार का जो जजमेंट आएगा उसके बाद में आप अपील में जा सकते हो। अब कहां पे अपील में जा सकते हो, कौन जा सकता है, तो देखो समझने की कोशिश करना। द एप्लीकेंट, एप्लीकेंट मींस यहां पे assessee, if he is aggrieved by any ruling pronounced और order pass by the bar, means जो भी बार ने कोई ऑर्डर पास किया है, रूलिंग प्रोनाउंस की है, उससे अगर वो अग्रीव्ड है, मींस उससे वो सेटिस्फाइड नहीं है, और द एओ मींस डिपार्टमेंट भी जा सकता है। तो देखिए हाई कोर्ट में अपील होती है, बार के जजमेंट के अगेंस्ट में अपील कहां पे होगी? सीधी हाई कोर्ट में होगी। और हाई कोर्ट में कौन जा सकता है? या तो applicant if he is aggrieved by the any ruling pronounce और order pass by the bar और the assessing officer on the direction of the CIT PCIT. Assessing officer को उसके डिपार्टमेंट में जो बॉसेस रहते हैं वो बॉसेस डायरेक्शन देंगे एओ को, और एओ को बोलेंगे तू हाई कोर्ट में अपील कर। May appeal to the High Court against such ruling or order of the bar within 60 days from the date of the communication of that ruling or order in such a form, such a manner as may be prescribed. वो आगे जाके प्रिस्क्राइब करेंगे। तो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। मैंने आपको बोला एप्लीकेशन हाई कोर्ट में कौन करेगा। जैसे बार का जजमेंट आ गया बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग का, उस जजमेंट के अगेंस्ट में असेसी भी अपील में जा सकता है, डिपार्टमेंट का एओ भी जा सकता है, बट एओ को उसको लाइक एओ को डायरेक्शन देंगे सीआईटी सीसीआईटी का अपील कर, तो एओ अपील करेगा डिपार्टमेंट के बेसिस पे। कितने दिन में करना है? सिक्सटी डेज के अंदर अंदर। जैसे ही हाई कोर्ट का ऑर्डर आ जाता है, इसका क्या बोलते हैं, बार का ऑर्डर आ जाता है, उसके सिक्सटी डेज के अंदर अंदर आपको हाई कोर्ट जाना है। उसके बाद provided that where High Court is satisfied may grant the further period of 30 days for filing of such appeal. So normally 60 days का टाइम है, बट अगर हाई कोर्ट को लगता है तो यहाँ 30 डेज का एक्सटेंशन हाई कोर्ट दे सकता है। उसके बाद the central government may make the scheme by notification for the purpose of filing appeal to the High Court by the AO as to impart greater efficiency, transparency and accountability by optimizing utilization of resources through economies of scale and functional specialization and introduce the team-based mechanism with the dynamic jurisdiction. तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट एक ऐसा स्कीम निकाल सकती है कि जिसमें डिपार्टमेंट कब जाएगा हाई कोर्ट में, मींस डिपार्टमेंट हर केस में नहीं जाएगा, डिपार्टमेंट डिसाइड करेगा और डिपार्टमेंट कब जाएगा उससे रिलेटेड वो एक स्कीम बना सकते हैं करके, ठीक है। और उसके लिए वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक नोटिफिकेशन निकालेंगे और वो क्या करेंगे, ultimately you can you can say that एक ऐसा फेसलेस वाला सेटअप कर देंगे जहां पे जो भी बार के जजमेंट आएंगे वो एक यूनिट एनालाइज करेगी और यूनिट एनालाइज करने के बाद देखेगी कि कब जाना है हाईकोर्ट में और कब हाईकोर्ट में नहीं जाना, वैसा हो सकता है। चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं, एक और topic that is the equalisation levy. इसमें भी छोटे छोटे दो चार Amendment है, वो अपन देखते हैं। तो इक्वलाइजेशन लेवी वाला जो टॉपिक है उसमें क्या Amendment है? सबसे पहला Amendment तो ये कि देखिए ये जो चैप्टर है ना ये पूरे इंडिया पे लगता है एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर। अभी भी ऐसा ही है कि एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ के बाकी सब जगह ये टॉपिक लगता है। लेकिन इस टॉपिक में एक चीज इन्होंने Amendment की, यहाँ पे एक प्रोवाइजो डाला। वो प्रोवाइजो क्या बोलता है? Provided that consideration received or receivable for the specified service or the e-commerce supply or service shall not be include the consideration which are taxable as royalty or fees, fees for technical service in India under the Income Tax Act, read with the agreement notified by the central government under section 90 or 90A. It means क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर मान लो कोई नॉन रेजिडेंट है, देखो इक्वलाइजेशन लेवी कब लगता है? जब नॉन रेजिडेंट का इंडिया में पीई नहीं है और वो या तो क्या एडवर्टाइजमेंट का उसको पैसा मिलता है या फिर वो क्या करता है, ई कॉमर्स ऑपरेटर है जो उसकी वेबसाइट मेंटेन करता है, वेबसाइट के थ्रू सेल करता है एंड ऑल, तो उसका जो पैसा मिलता है उस पर इक्वलाइजेशन लेवी लगता था। ये बोलते हैं कि अगर कोई कंसिडरेशन ऐसा है जो एज अ रॉयल्टी और एफटीएस है, अगर कोई पैसा है वो एज अ रॉयल्टी या एफटीएस है, मींस हो सकता है किसी अग्रीमेंट में, किसी डीटीएए में ऐसा लिखा हो कि एडवर्टाइजमेंट का पैसा मिलेगा, वो भी फीस फॉर टेक्निकल सर्विस है या रॉयल्टी है, तो उस केस में उस पर ये सेक्शन नहीं लगेगी, मींस उस पर इक्वलाइजेशन लेवी नहीं लगेगा। सो इन सिंपल वर्ड आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट जो है और नॉन रेजिडेंट ने कुछ क्या किया, या तो कोई स्पेसिफाइड सर्विस दी एडवर्टाइजमेंट, या फिर ई कॉमर्स सप्लाई किया, ऑनलाइन सेल वगैरह गुड्स का करते हैं, सर्विसेज का करते हैं, और उसका जो पैसा मिलता है वो अगर रॉयल्टी एफटीएस है, अगर वो रॉयल्टी एफटीएस में कवर हो जाता है एज पर डीटीएए, तो उस पर फिर इक्वलाइजेशन लेवी वाला टॉपिक है वो नहीं लगेगा। अब एक और चीज समझना, एक और Amendment आया है यहाँ पे, और ये Amendment क्या बोलता है, Amendment है वो आपका सेक्शन कौन सी सेक्शन में, 145A में, 145, one, sorry, 165A, 165A finance act 2016 की सेक्शन है। वो क्या बोलती है कि ये अमेज़न वगैरह जो वेबसाइट्स है ना, ये क्या करती है, गुड सेल करती है। तो ये जितना भी गुड सेल करती है, किसको सेल करती है पता है, या तो इंडिया में कोई पर्सन रेजिडेंट है उसको सेल करती है, ठीक है, या फिर किसी नॉन रेजिडेंट को स्पेसिफाइड सर्कमस्टेंसेस में, या कोई भी पर्सन है वो इंडियन आईपी एड्रेस यूज करके गुड्स या सर्विस बाय करता है, तो वो जो कंसिडरेशन मिलता है वो कंसिडरेशन अगर उस non resident e commerce operator को पूरे साल में मिला के 2 करोड़ या उससे ज्यादा है तो इक्वलाइजेशन लेवी लगता है कितना, 2% की रेट से। ये अपन ने देखा था। अब एक चीज समझना, इन्होंने इस बार एक्सेप्शन, एक एक्सेप्शन क्रिएट किया, और ये एक्सेप्शन क्या बोलता है समझने की कोशिश करना, बहुत ही सही लॉजिकल है। ये क्या बोलता है देखो, consideration received or receivable from e commerce supply और सर्विस शैल इंक्लूड, इन्होंने बोला ये इंक्लूड होगा करके, ठीक है, कौन कौन सा इंक्लूड होगा, पहला consideration for sale of goods irrespective of whether the e commerce operator owns the goods. So means अगर एक बात बताओ, ई कॉमर्स ऑपरेटर का खुद का गुड्स है, या तो किसी और का गुड्स वो बेच रहा है, या फिर खुद का गुड्स है वो इंक्लूड करेंगे। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे एक एक्सेप्शन डाला, however that it shall not include the consideration for sale of such goods which are owned by a person resident in India or PE in India of a non-resident if sale of such goods is effectively connected with such PE. इसका मतलब क्या हुआ, देखो अमेज़न है, अमेज़न मान लो फॉर एन एग्जांपल फॉरेन का वेबसाइट है और वो फॉरेन से ऑपरेट करता है, फॉरेन का वेबसाइट है। अब एक बात समझना, वो वेबसाइट जो है ना उस पे अगर अमेज़न का गुड सेल होगा इंडिया में वगैरह तो उसको कंसिडर करेंगे, किसी और का गुड सेल होगा तो भी कंसिडर होगा होगा। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे अगर जो सेलर है ना वो सेलर इंडिया का रेजिडेंट पर्सन है, वो सेलर जो है वो सेलर इंडिया का रेजिडेंट पर्सन है, या फिर जो सेलर है वो सेलर कोई non resident PE in India है, तो तो यार वो सेलर इंडिया का जब रेजिडेंट है और वो उसका गुड्स किसी पोर्टल के थ्रू बिक रहा है तो तो यार वो सेलर अपने आप ऑलरेडी टैक्स भरता होगा ना इंडिया में, वो सेलर अपनी इनकम पे इंडिया में टैक्स भरता होगा, तो इस पे इक्वलाइजेशन लेवी लगाने का क्या जरूरत है, इसके लिए उन्होंने बोला उस पे इक्वलाइजेशन लेवी नहीं लगेगा। एक बार वापस से इस सेंटेंस को पढ़ेंगे तो देखो क्या लिखा हुआ है, all people just pay attention.
Consideration received or receivable from the e-commerce supply or service shall include, means क्या क्या इंक्लूड होगा। पहले तो इन्होंने बोला consideration for sale of goods irrespective whether the e-commerce operator own the goods or not। मतलब ई कॉमर्स ऑपरेटर है, फॉर एन एग्जांपल एक फॉरेन का वेबसाइट ईबे है करके या अलीबाबा है, अलीबाबा खुद का गुड्स बेचता है उसको इंक्लूड करेंगे, या फिर अलीबाबा ने क्या किया पता है, किसी और का गुड्स बेचा ना उसको भी इंक्लूड करेंगे, किसी और का गुड्स अलीबाबा ने बेचा तो उसको भी इंक्लूड करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर अलीबाबा जो गुड्स बेच रहा है वो किसी ऐसे पर्सन का गुड्स बेच रहा है, ऐसा पर्सन जो सेलर है जो इंडिया में रेजिडेंट है ऑलरेडी, या कोई ऐसा नॉन रेजिडेंट है जिसका इंडिया में पीई है और वो सेल उससे कनेक्टेड है, तो वो लोग तो ऐसे भी इंडिया में टैक्स भरते होंगे, तो फिर यहाँ ई कॉमर्स ऑपरेटर पे इक्वलाइजेशन लेवी लगाने की जरूरत नहीं है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, वापस पढ़ेंगे। Consideration for sale of goods irrespective whether the e-commerce operator owns the goods, so however that it shall not include the consideration for sale of such goods which are owned by the person resident in India. अगर resident person India का है, उसने अगर goods बेचा तो उस पर equalization levy नहीं आएगा। और by a P in India of non-resident if sale of such goods is effectively connected with such PE. उसके बाद consideration for provision of service irrespective of whether the service provided or facilitated by the e-commerce operator, so however that it shall not include the consideration for provision of service which are provided by a person resident in India or a non-resident having PE in India and that service is connected with such PE. एक बात बताओ, जैसे ईबे की वेबसाइट है, ईबे वाला किसी फॉरेनर का गुड्स बेचता है उस पर इक्वलाइजेशन लेवी आएगा, बट मैं रेसिडेंट पर्सन हूं, मेरा गुड्स अगर ईबे वाला बेचेगा ना तो उस वाले पार्ट पे इक्वलाइजेशन लेवी नहीं आएगा। This is one amendment from this year. उसके बाद में मैं आपको बताऊं, यहां पे एक छोटा सा Amendment और है, और यहां पे ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स में क्या क्या आएगा, ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स या ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विस में क्या क्या आएगा। इन्होंने बोला ये एक्टिविटी भी इसमें आ जाएगी, ये एक्टिविटी अगर आप करते हो ना तो वो भी ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स या ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विस माना जाएगा। कौन सा? For the purpose of this clause, online sale of goods और online provision of service shall include one or more of the following online activity, namely acceptance of the offer for sale. अगर किसी के लिए ऑफर फॉर सेल एक्सेप्टेंस करती है वो वेबसाइट, या placing of the purchase order किसी के लिए करते हैं, acceptance of the purchase order और पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन और supply of goods and provision of service partly और होली, ये भी तुम्हारे ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स या ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विस में आ जाएगा। अब इसका हर का एक्सप्लेनेशन उन्होंने नहीं दे रखा है कि इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, कैसे है, कौन से पार्ट में क्या क्या आएगा, वैसा कोई एक्सप्लेनेशन इस पे नहीं दे रखा है करके, ठीक है। एक और छोटा सा चेंज जो है इस सेक्शन में ये हुआ कि ये जो सेक्शन है ना एक तुम्हारी टेन फिफ्टी, 1050 में आपको पता है यहाँ पे जो फर्स्ट अप्रैल 2021 लिखा था, लास्ट ईयर गलती हो गई थी, तो ये फर्स्ट अप्रैल 2020 है, means first day of April 2020 है यहाँ पे, एज वेल एज द तुम्हारा जो 165 ए जो सेक्शन है, 165 ए जो सेक्शन है, इस 165 ए में भी फर्स्ट अप्रैल 2020 है। तो ये दोनों सेक्शन फर्स्ट अप्रैल 2020 से आई। अगर इक्वलाइजेशन लेवी लगता है तो फिर उस पर इनकम टैक्स नहीं लगेगा, वैसा उन्होंने 1050 में एग्जेम्पशन दे रखा है। So this is one amendment in the equalisation levy. बाकी पीछे वाले जो छोटे छोटे वो तीन टॉपिक है उसमें कोई ऐसा Amendment नहीं है। सीधा चलिए नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन पे।
सीधा हम चलेंगे नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन पे और देखते हैं नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में क्या क्या Amendment है। चलिए तो आ जाइए सब लोग नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन पे। तो नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें भी कोई ऐसे मेजर Amendment इस साल है नहीं है। सबसे पहला Amendment तो ये है छोटा सा एक, ये लाइक uh, आपको पता है फॉरेनर का इंडिया में बिजनेस कनेक्शन कब बनता है? बिजनेस कनेक्शन, किस्मत कनेक्शन नहीं, बिजनेस कनेक्शन। अगर कोई नॉन रेजिडेंट के बिहाफ पे इंडिया में कोई पर्सन है, वो क्या करता है, हैबिचुअली लाइक अथॉरिटी रखता है कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड करने की, या प्रिंसिपल रोल प्ले करता है कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड करने का, या क्या करता है स्टॉक मेंटेन करता है, या ऑर्डर सिक्योर करता है नॉन रेजिडेंट के लिए, तो उसका इंडिया में क्या माना जाएगा, बिजनेस कनेक्शन माना जाएगा। अब एक चीज समझना, अगर किसी नॉन रेजिडेंट का या फॉरेन कंपनी का इंडिया में सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस है तो वो भी बिजनेस कनेक्शन बन जाएगा। अगर किसी नॉन रेजिडेंट या फॉरेन कंपनी का नॉन रेजिडेंट का इंडिया में सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस है तो वो भी क्या बन जाएगा, बिजनेस कनेक्शन बन जाएगा। बट सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस होता क्या है, तो सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस को इन्होंने इस बार डिफाइन किया करके, ठीक है, बोला सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस क्या होगा। तो significant economic presence of non resident in India shall constitute a business connection in India in the two cases. पहला, अगर वो नॉन रेजिडेंट क्या करता है, transaction in respect of any goods or services or property carried out by non-resident with any person in India, including provision of download of data or software in India. Means non resident क्या करता है, कोई ट्रांजैक्शन करता है गुड्स से रिलेटेड, सर्विस से रिलेटेड, प्रॉपर्टी से रिलेटेड, उसमें including download of data and like software है, और उसका जो पूरे साल में मिला के जो एग्रीगेट पेमेंट्स मिलता है उसको इंडियन रेजिडेंट पर्सन से, person in India means India में जो पर्सन है उनसे जो एग्रीगेट पेमेंट मिलता है वो पूरे साल का मिला के टू करोड़ से ज्यादा है, तो उसका इंडिया में क्या हो जाएगा, सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस हो जाएगा। एक एग्जाम्पल लेता हूं, आपको पता है एक दिन क्या हुआ, मेरा डेटा जो है ना वो करप्ट हो गया। मैंने लेक्चर रिकॉर्ड किया और उसका डेटा करप्ट हो गया। तो डेटा रिकवरी के लिए मैंने बहुत सारे ऑनलाइन सॉफ्टवेयर ढूंढे। एक फॉरेन की कंपनी है यूएस की, उसका एक सॉफ्टवेयर था डेटा रिकवरी। वो सॉफ्टवेयर के लिए मैंने ट्राई किया तो उन्होंने पहले मेरे लाइक पीसी को स्कैन किया, उसके बाद उन्होंने बताया कि यस ये ये लेक्चर आपको मिल जाएंगे, बट उसके लिए सात हजार रुपये उन्होंने मांगे, डॉलर में मांगे थे, रुपीज में कन्वर्ट हो गए सेवन थाउजेंड रुपीज हमने पेमेंट कर दिया। तो ये इंडिया से पेमेंट गया। तो एक बात बताओ, उसने वो एक सॉफ्टवेयर सप्लाई किया और उसके लिए उसको कितना पैसा मिल गया, सेवन थाउजेंड मुझसे मिला। अब एक बात समझना, ऐसे ऐसे अगर पूरे साल में मिला के इंडिया से उसको जो पैसा मिलता है, person any person in India से टू करोड़ से ज्यादा पैसा मिलता है, तो उसका इंडिया में बिजनेस कनेक्शन बन जाएगा और उसको इंडिया में टैक्स भरना पड़ेगा। अब आप बोलोगे ये कैसे ट्रैक होगा, क्या होगा, अभी तक ये बहुत ज्यादा रॉ है, अभी तक बहुत ज्यादा रॉ है, प्रैक्टिकल लाइफ में ये चीजें अभी तक इंप्लीमेंट होना चालू हुई नहीं है।
ये बेप्स का जो एक्शन प्लान था उसमें ये बोला था सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस, उसको लेके हमने डाल दिया, हमने लिमिट भी डाल दी यहाँ पे करके, ठीक है। बट अभी प्रैक्टिकली उसको इंपोज करना इज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज बहुत बार गवर्नमेंट के पास डेटा ही नहीं रहता कि कौन नॉन रेजिडेंट ऑनलाइन क्या सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर रहा है, क्या डाउनलोड ऑफ डेटा हो रहा है, क्या पैसा मिल रहा है करके, ठीक है। ट्रैक करना is very difficult as of now for the income tax department. तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे कि अगर नॉन रेजिडेंट है वो क्या करता है, अगर कोई भी ट्रांजेक्शन करता है गुड्स या सर्विस या प्रॉपर्टी से रिलेटेड इंडिया के किसी पर्सन से, means any person in India में, including the provision of the data, provision of download data as well as well as the software and all, और उसका पूरे साल में मिला के उसको जो कंसिडरेशन मिलता है वो टू करोड़ से ज्यादा है, तो उसका इंडिया में सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस बन जाएगा। उसके बाद systematic and continuous soliciting of any business activity और engaging in interaction with the user in India. ये बेसिकली एप्लीकेशन वालों के लिए, बहुत सारे ऐसे ऐप होते हैं ना करके, ठीक है, I don't know कौन कौन से ऐप होते हैं, बट ऐसे आपने देखा होगा बहुत सारे फॉरेन के ऐप होते हैं, टिकटॉक जैसे वगैरह, तो उनके पास में उनका इंडिया में इकोनॉमिक प्रेजेंस कब होगा, तो उनका इंडिया में इकोनॉमिक प्रेजेंस तब माना जाएगा अगर वो इंटरेक्ट करते हैं अपने यूजर के साथ और एटलीस्ट थ्री लाख यूजर है उनके पास में, एटलीस्ट इंडिया में थ्री लाख यूजर है, थ्री लाख या उससे ज्यादा यूजर है, तो उनका इंडिया में है वो बिजनेस कनेक्शन बन जाएगा, सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस हो जाएगा। तो user should be at least three lakh user है, तो उस केस में तो ये टू करोड़ और थ्री लाख का जो लिमिट है वो इन्होंने इस साल से डाला है। So this is one small amendment. उसके बाद में एक और Amendment यहाँ पे देखो, मैंने इस बार वोडाफोन वाले केस लॉ का थोड़ा प्रेजेंटेशन वगैरह चेंज किया और मैंने आपको बहुत ही प्यारा एक एग्जाम्पल बना के दिया है, इसको आप पढ़ोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अब है ना, यहाँ पे मैंने एक ये Amendment डाला है, but this amendment you can ignore because ICAI has not covered this. ये Amendment क्या था पता है आपको? पता है वोडाफोन और केन एनर्जी और ऐसी बहुत सारी कंपनियां थी जिनके लाइक रेट्रोस्पेक्टिव Amendment किया था। पता है जब दो हज़ार बारह में दो हज़ार बारह में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे प्रणब मुखर्जी, तो प्रणब दा जब फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने क्या किया पता है, रेट्रोस्पेक्टिव Amendment किया था नाइनटीन सिक्सटी वन से और बोला था सब पे टैक्स लग जाएगा। फिर हमारी गवर्नमेंट बेचारी बहुत जगह हारी कर गई, ठीक है, बहुत सारी जगह हमारी गवर्नमेंट ने अपनी बेइज्जती कराई इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में कि आप कोई भी रेट्रोस्पेक्टिव जजमेंट नहीं कर सकते एंड ऑल। तो उसके लिए फिर हमारी गवर्नमेंट ने एक amendment taxation law amendment act 2021 पास किया अभी 2021 में, और उन्होंने क्या किया, जो रेट्रोस्पेक्टिव Amendment था ना उसको प्रोस्पेक्टिव कर दिया। कब से उन्होंने प्रोस्पेक्टिव किया? अट्ठाईस मई 2012 से। ये अट्ठाईस मई 2012 कौन सी डेट थी? अट्ठाईस मई 2012 जिस टाइम पे फाइनेंस बिल 2012 वाले का साइन हुआ था। तो फाइनेंस बिल 2012 का साइन जो प्रेसिडेंट ने किया होगा वो अट्ठाईस मई 2012 से किया था। फाइनेंस बिल 2012 पे साइन जो है वो अट्ठाईस मई 2012 को किया था। तो भैया इस दिन उन्होंने उसका क्या किया था, साइन किया था। इस दिन है वो उन्होंने साइन किया था। तो जो जो चीजें जो रेट्रोस्पेक्टिवली थी उसको प्रोस्पेक्टिव कर लिया, बोला 1961 से नहीं अभी से एप्लीकेबल होगा। तो ये Amendment जो है मैंने यहाँ पे जरूर डाला था करके, ठीक है, बट आईसीआई ने इसको कवर नहीं किया है। So you may ignore this part, you may ignore this part, no problem at all. उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
अभी आ जाइए, एक Amendment दे रखा आपको सम एग्जेम्प्ट इनकम वाले में, और सम एग्जेम्प्ट इनकम वाला जो पॉइंट है उसमें आ जाइए। यहाँ पे क्या दे रखा है देखिए, तो एग्जेम्प्ट इनकम वाले में पेज नंबर आपका 64 है, 64 पे एक Amendment दे रखा है इन द सेक्शन 10(4D। ये 10(4D क्या रहती है? 10(4D रहती है कि अगर कोई स्पेसिफाइड फंड है, स्पेसिफाइड फंड में कौन आता था पता है? स्पेसिफाइड फंड में अगर थोड़ा बहुत आपको याद रहेगा तो इसमें alternate investment fund category 3 वाले आते हैं। Alternate investment fund category 3 वाले होते हैं जो कि आईएफएससी में लोकेटेड है, in like international financial service centre में लोकेटेड है, और उसके जितने भी यूनिट होल्डर है ना वो सब नॉन रेजिडेंट होते हैं, एक्सेप्ट मैनेजर और स्पॉन्सर को छोड़ के बाकी जितने भी यूनिट होल्डर है वो सब नॉन रेजिडेंट होते हैं। उसको हम बोलते हैं आपका स्पेसिफाइड फंड। तो उसकी कुछ इनकम एग्जेम्प्ट होती है, कौन कौन सी? अगर मान लो उसने ten four, uh, sorry section 47 clause number 7 AB में जो सिक्योरिटी दे रखी है वो ट्रांसफर की, आईएफएससी में लोकेटेड रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में derivative rupee denominated bonds of Indian company, foreign denominated bonds of Indian company, और लाइक क्या बोलते हैं उसको foreign denominated equity share, mutual fund की यूनिट, इन्वेस्टमेंट फंड की यूनिट और बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट, अगर वो ट्रांसफर करता है तो उस केस में उस पर कोई भी कैपिटल गेन नहीं लगता। ऐसा एग्जेम्पशन 47 क्लॉज नंबर 7 AB में दे रखा है। उसके बाद में ऐसे के ऐसे तीन चार इनकम ऐसी होती है जो एग्जेम्पशन दे रखी है। अब एक बात समझना, ये स्पेसिफाइड फंड में आपका जो alternate investment fund category 3 जो आईएफएससी में लोकेटेड है वो आता था ना, उसके साथ साथ इन्होंने क्या किया, इस बार बोला कि अगर कोई भी ऑफशोर बैंकिंग यूनिट है, ऑफशोर बैंकिंग यूनिट मींस कोई नॉन रेजिडेंट का बैंक है, मींस फॉरेन बैंक है सिंपल वर्ड में, और उसका अगर कोई इन्वेस्टमेंट डिवीजन है जो कि आईएफएससी में लोकेटेड है, तो आईएफएससी में लोकेटेड कोई ऑफशोर बैंकिंग यूनिट है, उसका इन्वेस्टमेंट डिवीजन है, वो इन्वेस्टमेंट डिवीजन भी अब आपका स्पेसिफाइड फंड में माना जाएगा और उसको भी ये एग्जेम्पशंस के जो बेनिफिट्स है, ये एग्जेम्पशंस के बेनिफिट उसको भी मिल जाएंगे। ये जो एग्जेम्पशंस के बेनिफिट है, ये एग्जेम्पशन के बेनिफिट उसको भी मिल जाएंगे। अब आप मुझे बोलेंगे investment division of the offshore banking unit क्या रहेगा, तो देखो investment division of a banking unit of a non resident located in IFSC होना चाहिए, आईएफएससी में लोकेटेड है और उन्होंने अपने जो ऑपरेशन है वो 31 मार्च 2024 तक चालू कर दिए। अब एक बात समझना, इन्वेस्टमेंट डिवीजन ऑफ ओबीयू क्या होना चाहिए, उसके पास में एक लाइसेंस होना चाहिए। जो इन्वेस्टमेंट डिवीजन है ना उसके पास में एक लाइसेंस होगा category 1 of the foreign portfolio investor, category 1 of the foreign portfolio investor का उसके पास लाइसेंस होगा जो कि सेबी देगी करके, ठीक है। और उन्होंने अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए 31 मार्च 2024 तक, और उसकी और भी कुछ कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी, जैसे सेपरेट अकाउंट्स वगैरह मेंटेन करना पड़ेगा और, और भी कोई कंडीशन है तो वो सब सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी, तो उसको हम बोलेंगे investment units of the OBU in the IFSC। तो इन सिंपल वर्ड आपको ऐसे याद रखना है कि देखिए ये जो एग्जेम्पशन 10(4D की मिलती है ना, कुछ असेट्स को ट्रांसफर करने से कैपिटल गेन वगैरह एग्जेम्प्ट होता है, ये एग्जेम्पशन जो मिलती थी वो स्पेसिफाइड फंड को मिलती है। और स्पेसिफाइड फंड की डेफिनेशन में पहले क्या आता था, सिर्फ alternate investment fund category 3 वाला आता था और जिसकी जो भी यूनिट्स थी वो नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी है वो होल्ड करते थे, वो सब आता था। अब इन्होंने इसकी जगह पे इन्होंने इसको और इंक्लूड कर दिया, investment division of the offshore banking unit है उसको भी उन्होंने यहाँ पे इंक्लूड किया है करके, ठीक है। चलिए उसके बाद एक बात समझना, अगर कोई एक और एग्जेम्पशन डाला कि कोई नॉन रेजिडेंट है और नॉन रेजिडेंट क्या करता है, आईएफएससी में लोकेटेड जो ओबीयू है ना, OBU means offshore banking unit, जो आईएफएससी में लोकेटेड ऑफशोर बैंकिंग यूनिट है, फॉरेन की बैंक वगैरह है, उसके साथ में क्या करता है, वो नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट लेता है और उसको ट्रांसफर करने से जो इनकम होती है वो पूरी एग्जेम्प्ट हो जाएगी। तो अगर कोई नॉन रेजिडेंट है, नॉन रेजिडेंट ने क्या किया कि आईएफएससी में लोकेटेड कोई ऑफशोर बैंकिंग यूनिट है, उसके साथ में नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट लिया और उससे जो भी इनकम होगा ना, वो इनकम ट्रांसफर करने से जो होगा वो पूरा एग्जेम्प्ट है, उस पर कोई भी इंडिया में टैक्स नहीं लगेगा, that is the totally exempt. तो सिंपल सा नॉन रेजिडेंट ने क्या किया, ओबीयू जो आईएफएससी में लोकेटेड है उसके साथ में नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट लिया था और उसको ट्रांसफर करने से जो इनकम होती है ना, वो इनकम है वो पूरी एग्जेम्प्ट हो जाएगी। जो ट्रांसफर करने से जो इनकम होती है वो पूरी एग्जेम्प्ट हो जाएगी। अब एक और चीज समझना, एक और एग्जेम्पशन इन्होंने डाला कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट है वो क्या करता है, आईएफएससी में लोकेटेड किसी यूनिट को सप्लाई करता है एयरक्राफ्ट, मींस एयरक्राफ्ट देता है और एयरक्राफ्ट पे जो रॉयल्टी और इंटरेस्ट का इनकम है ना वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। रॉयल्टी इंटरेस्ट का इनकम है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो टेन फोर एफ क्या बोलती है, एक नॉन रेजिडेंट है वो क्या करता है, नॉन रेजिडेंट को इनकम होता है बाय वे ऑफ रॉयल्टी और इंटरेस्ट, रॉयल्टी मिलता है या इंटरेस्ट मिलता है on account of the lease of an aircraft, means aircraft को लीज करने से जो रॉयल्टी मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। अब आप मुझे बोलोगे कि सर एयरक्राफ्ट को लीज किया है तो इसमें तो रेंट मिलना चाहिए, why they use word the royalty and interest. एक बात बताओ, बहुत सारी फॉरेन कंट्री के साथ अलग अलग डीटी डबल ए है और वो डीटी डबल ए में बहुत जगह है ना, जो रेंट जो है ना, उस रेंट को कहीं कहीं रॉयल्टी लिखा हुआ है, कहीं कहीं इंटरेस्ट लिखा हुआ है, और रॉयल्टी की डेफिनेशन में तो प्लांट एंड मशीनरी का रेंट जो होता है वो रॉयल्टी में जाता है। तो ये रॉयल्टी और इंटरेस्ट जो मिलेगा नॉन रेजिडेंट को वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। तो देखो क्या लिखा हुआ है, any income by way of the royalty और interest on account of the lease of aircraft in a previous year paid by unit of IFSC and if unit has commenced its operation on or before 31st March 2024 and aircraft means the aircraft or helicopter or a engine of a aircraft or helicopter or any part thereof. इसका मतलब क्या हुआ कि नॉन रेजिडेंट को क्या मिल रहा है, रॉयल्टी मिल रहा है या इंटरेस्ट मिल रहा है किसी आईएफएससी यूनिट से जिसने 31 मार्च 2024 तक अपने ऑपरेशन स्टार्ट कर लिए है और उसको किसका रेंट, ये जो रॉयल्टी या इंटरेस्ट किस चीज का मिल रहा है, एयरक्राफ्ट देने का, मींस उसको एयरक्राफ्ट है वो लीज किया था उससे रिलेटेड कोई भी रॉयल्टी इंटरेस्ट मिल रहा है, that is totally exempt in hands of the non resident. ठीक है, चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं। एक और एग्जेम्पशन जो है वो यहां पे डाली हुई है, but obviously not more important. एक सेक्शन होती है 1048D करके डाली, और इन्होंने बोला कि अगर हम एक इंस्टीट्यूशन सेटअप करेंगे, institution setup under law for the financing the infrastructure and development notified by the central government, mean central government notify करेगी और ऐसी हम एक इंस्टीट्यूशन सेटअप करेंगे और वो इंस्टीट्यूशन क्या करेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस करेगी। जैसे आपको पता है पहले ये आईडीबीआई वगैरह फाइनेंस की गई थी जो कि डेवलपमेंट फॉर रूरल डेवलपमेंट के लिए वगैरह, तो वैसे ही अब मोदी जी को ये लगता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो गया ना तो सब डेवलप हो जाएगा इंडिया में।
तो इंफ्रास्ट्रक्चर के पीछे पड़े तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए what happen, they will set up a institution, और वो इंस्टीट्यूशन जो सेटअप होगा ना उस इंस्टीट्यूशन का इनकम एग्जेम्प्ट है। तो इन्होंने क्या बोला कि institution setup under the law for the financing the infrastructure and development notified by the central government, उसकी इनकम एग्जेम्प्ट होगी कब तक? Any income accruing और arising for a period of 10 consecutive assessment year beginning from the assessment year relevant to the previous year in which such institution is setup. जिस ईयर में सेटअप होगी उससे 10 कॉन्सिक्यूटिव ईयर्स तक उसकी जो इनकम है वो एग्जेम्प्ट होगी, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। So not more important as of now this section. उसके बाद 1048E क्या बोलती है कि developmenting financing institution licence by the RBI under the law. RBI क्या करेगी, डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को भी लाइसेंस देगी। तो आरबीआई ने जो डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लाइसेंस दिया उनकी इनकम एग्जेम्प्ट होगी कैसे? Any income accrue or arising for a period of 5 consecutive assessment year beginning from the assessment year relevant to the previous year in which the developmental financial institution is set up. जो जब सेटअप होगी उस पर 5 इयर्स के लिए एग्जेम्पशन मिलेगी, लेकिन 5 इयर्स के लिए और इसको सेंट्रल गवर्नमेंट बढ़ा सकती है, तो यहाँ पे भी 10 साल के लिए एग्जेम्पशन मिलेगी। तो देखो पहला तो क्या है, अगर कोई इंस्टीट्यूशन सेटअप होगा under the infrastructure and development करके, ठीक है, फाइनेंसिंग ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए इंस्टीट्यूशन सेटअप होगा जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा, उसकी इनकम 10 साल तक एग्जेम्प्ट है। और अगर कोई डेवलपमेंटिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन है जिसको आरबीआई लाइसेंस देगी जो लॉ में, और उसकी जो इनकम है वो 5 साल के लिए एग्जेम्प्ट है, बट उसको और 5 साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। चलिए अब एक और Amendment, और ये Amendment है सेक्शन 1023 एफ ई में, और ये Amendment आया था, आपको पता है ये पहले से सेक्शन है। जब आपको पता है जो अबू धाबी वाला जो बंदा है, वहां का जो प्रिंस है वो इंडिया आया था और उसने बोला कि भैया इंडिया में बहुत इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी है, तो उसको हमने बोला था कि भैया इंडिया में पैसा डालो, इंडिया में पैसा डालो, हम आपको एग्जेम्पशन देंगे, और एग्जेम्पशन देंगे किस किस चीज पे, तो समझना। इन्होंने बोला कि exemption of income of specified person for investment in India, उनको बोला इंडिया में इन्वेस्टमेंट करिए। पहली चीज तो इनकम कौन सी होगी, अगर कोई डिविडेंड मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, एलटीसीजी मिलेगा from the investment made in India in the form of the debt, share capital, unit, कैसे भी डालो, शेयर्स में डालो, शेयर लाइक यूनिट में डालो या डेट में डालो, डिविडेंड, इंटरेस्ट और एलटीसीजी जो है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए, उनको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के बीच में, और it is held for at least three years, three years तक उनको इन्वेस्टमेंट को होल्ड करना पड़ेगा। किन किन को, तो देखो इन्वेस्टमेंट कौन कर सकता है, किसकी इनकम है जो एग्जेम्प्ट हो जाएगी, या तो होली ओन सब्सिडरी है अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी की, इनके पास भाई पैसा ही पैसा है अबू धाबी वालों के पास करके, ठीक है, बहुत इन्होंने तेल बेचा है, तो wholly owned subsidiary of the Abu Dhabi investment fund, या फिर सोवरेन वेल्थ फंड। ये क्या होता है, फॉरेन कंट्रीज के वेल्थ फंड होते हैं, तो फॉरेन कंट्रीज इसमें पैसा डाल सकती है, या फिर जो पेंशन फंड है, जैसे इंडिया में न्यू पेंशन स्कीम है ना, वैसा ही फॉरेन में भी तो पेंशन फंड्स रहते हैं, वो पेंशन फंड्स अगर इंडिया में इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि इंडिया को हमको चाहिए डेवलपमेंट, और development means real estate development, उसके लिए आप इन्वेस्ट करिए, आपको ये तीनों इनकम एग्जेम्प्ट है, dividend exempt, interest exempt, LTCG exempt.
कंडीशन क्या है? इन्वेस्टमेंट इस पीरियड में होना चाहिए और एटलीस्ट तीन साल तक इन्वेस्टमेंट को आपको रखना पड़ेगा। बट आप बोलोगे इन्वेस्टमेंट करना कहां है, तो इन्वेस्टमेंट वो कहां कर सकते हैं? या तो किसी बिजनेस ट्रस्ट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, और बिजनेस ट्रस्ट में सिर्फ INVIT infrastructure investment investment fund. और इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड कहां पे डालता है? रोड बनाता है, लाइक पोर्ट बनाता है, एयरपोर्ट बनाता है, that is called infrastructure investment fund है, वो वहां पैसा डालता है। तो ये लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं किसी बिजनेस ट्रस्ट में। बिजनेस ट्रस्ट कौन सा? इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड। या फिर एक काम करो, इन्वेस्ट करो किसी ऐसी entity carrying on the business of developing और ऑपरेटिंग और मेंटेनिंग और developing operating and maintaining any infrastructure facility. एक काम करो ना, किसी ऐसी एंटिटी में इन्वेस्ट कर लो जो इंडिया में क्या करती है, डेवलपिंग का काम करती है, ऑपरेटिंग का काम करती है एंड मेंटेनिंग का काम करती है, या फिर डेवलपिंग ऑपरेटिंग एंड मेंटेनिंग तीनों काम करती है इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी इन इंडिया, उसमें इन्वेस्ट करो। इंडिया में मैं बता दूं, आज इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप और मैनेज करने में सबसे बड़ी दो कंपनियां रिलायंस और अदानी। अदानी जो है, अदानी पोर्ट क्या करती है? पोर्ट को डेवलप करती है, मेंटेन करती है, वही तो करती है। अदानी एयरपोर्ट, बहुत सारे एयरपोर्ट्स वगैरह मेंटेन कर रही है। तो आप एक काम करो, उसमें इन्वेस्ट करो। इनको बोला अबू धाबी वालों को, एज वेल एज द जो फॉरेन के सोवरेन वेल्थ फंड है, पेंशन फंड है, इनको बोला कि आप इसमें इन्वेस्ट करिए ना। या तो एक काम करिए, आप इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड में डाल दीजिए, या किसी एंटिटी में डायरेक्टली आप इन्वेस्ट कर दीजिए जो कि डेवलपिंग, ऑपरेटिंग और मेंटेनिंग और developing, operating and maintaining infrastructure facility करते हैं। या फिर आप एक काम करिए, किसी इन्वेस्टमेंट फंड में पैसा डालिए, कैटेगरी वन और category two of the alternate investment fund, category one या category two alternate investment fund में पैसा डालिए, और वो क्या करेंगे, minimum 50% invest in one or more of the entity referred in the item number B और द आइटम डी और आइटम ई और in the business trust only INVIT। ये क्या है मैं आपको बता दूं। देखो आप एक काम करिए, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड में पैसा डालिए, मींस उनको बोला कि तुम alternate investment fund category one और कैटेगरी टू में पैसा डालो, और ये जो इनका जो 50% मिनिमम इन्वेस्टमेंट है ये या तो बिजनेस ट्रस्ट में डालेंगे या इन कंपनियों में डालेंगे या डी और ई है उसमें डालेंगे। तो अल्टीमेटली क्या होगा, इनडायरेक्टली जो है वो पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर में लगने वाला है। डी क्या है, उनको बोला, किनको, अबू धाबी वालों को, आप एक काम करिए, इन्वेस्ट करिए कहां, अ डोमेस्टिक कंपनी में। और डोमेस्टिक कंपनी कौन सी, a setup and registered on और after first April 2021 having minimum 75% investment in one or more of the entity referred in the point number B। इसका मतलब इन्होंने बोला कि आप एक काम करो, किसी और डोमेस्टिक कंपनी में इन्वेस्ट कर दो, और वो डोमेस्टिक कंपनी अपना मिनिमम 75% इन्वेस्टमेंट है वो कहां करती है, इन इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी में, अंबानी अदानी में करती है। ये अंबानी अदानी में 75% इन्वेस्ट करती है, तो आप उस डोमेस्टिक कंपनी में कर लो, अल्टीमेटली पैसा अंबानी अदानी वाले जो इंफ्रास्ट्रक्चर वाले में जाने वाला है। या फिर आप एक काम करिए, किसी एनबीएफसी में इन्वेस्ट करिए।
और NBFC registered as a infrastructure finance company है as per the RBI notification और in the infrastructure debt fund or NBFC as referred in the infrastructure debt fund and NBFC Reserve Bank direction 2000 issued by the RBI having minimum 90% lending to one or more of the entity referred in the B. आप एक काम करो, किसी एनबीएफसी में इन्वेस्ट करो और एनबीएफसी क्या करेगी, मिनिमम जो उनका 90% लेंडिंग है वो इन अंबानी अदानी वालों को देगी। आप इनमें इन्वेस्ट करिए तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगी। तो कुल मिला के इन सिंपल वर्ड आपको बताओ कैसे कि जो पेंशन फंड है, सोवरेन फंड है या फिर अबू धाबी वाले हैं, उनको बोला आप इन्वेस्ट करिए या तो बिजनेस ट्रस्ट में करिए या फिर कोई अंबानी अदानी, इसको याद रखिए रियल एस्टेट जो क्या बोलते हैं डेवलपिंग, ऑपरेटिंग और maintaining infrastructure facility in India, उसमें इन्वेस्ट करिए आप डायरेक्टली। नहीं तो आप एक काम करिए ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड में इन्वेस्ट कर दिए, but alternate investment fund minimum 50% invest करेगा बिजनेस ट्रस्ट में, इसमें, इसमें या इसमें। या फिर आप एक काम करिए किसी डोमेस्टिक कंपनी में करिए और वो 75% मिनिमम इन्वेस्टमेंट है वो इन अंबानी अदानी में करेगा। या फिर आप एनबीएफसी में करिए और एनबीएफसी अपना मिनिमम 90% का लेंडिंग है वो अंबानी अदानी को करेंगे, तो उस केस में भैया आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगी। तो ये यहाँ यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, एलिजिबल इन्वेस्टमेंट में ये आएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा Amendment था जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए अब एक और सेक्शन है दैट इज द 1023 FF, और ये सेक्शन क्या बोलती है पता है, ये जो बाहर फंड है ना, बड़े बड़े बाहर फंड होते हैं। फंड क्या होते हैं पता है, जैसे बाहर इंडिया के बाहर बहुत सारे इन्वेस्टमेंट फंड है, इंडिया के बाहर वाले लोगों के पास बहुत पैसा है, तो क्या होता है पैसा मैनेज करने के लिए लोग फंड बनाते हैं। तो वो फंड को बोला हमारी गवर्नमेंट चाहती है हम आईएफएससी को बहुत बड़ा अच्छे से डेवलप करना चाहते हैं, तो जब हम आईएफएससी को डेवलप करना चाहते हैं तो जो बाहर के फंड है उनको बोला कि आप एक काम करिए, रीलोकेट करिए अपने फंड को इंडिया में, आप इंडिया में ले आइए, आप आईएफएससी में फंड ले आइए, आपका जो फंड है वो फॉरेन फंड है, उसको आप एक काम करिए आईएफएससी में लाइए, हम आपको बेनिफिट देंगे। अब आप बोलोगे सर आईएफएससी में लाएंगे तो उस केस में तो क्या होगा कि उस अभी पहले मान लो फंड जो दूसरा फंड था, अब उसको आईएफएससी में उन्होंने नया फंड बनाया, तो उसकी जो भी असेट रहेगी, मीन्स उसका जो भी इन्वेस्टमेंट वगैरह रहेगा वो फिर इस नए वाले फंड को ट्रांसफर होगा। तो सर इसमें तो इंडिया में कैपिटल गेन वगैरह लग जाएगा ना, इस पे तो इनकम इनकम टैक्सेबल हो जाएगी ना। इन्होंने बोला टेंशन मत लो, हम आपको पूरा एग्जेम्पशन दे देंगे। तो अल्टीमेटली ये जो सेक्शन है ये क्या है, रीलोकेशन ऑफ द फंड से रिलेटेड है। Relocation of the fund means जो फॉरेन फंड था उसको बोला आप आईएफएससी में आइए, गुजरात के पास गांधीनगर में हमने आईएफएससी बनाया है, आप आईएफएससी में अपने फंड को ले आइए और आईएफएससी में लाइए, हम आपको एग्जेम्पशंस वगैरह देंगे, बेनिफिट देंगे, बिकॉज इंडिया का हम फाइनेंशियल सेक्टर है ना उसको बड़ा मजबूत करना चाहते हैं। आईएफएससी बनाए इसलिए, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर बनाया इसलिए कि बड़े बड़े फॉरेन के फंड्स वगैरह इंडिया में आए, फॉरेन के लोग आए और सर्विस इंडस्ट्री को हम इंडिया में बढ़ा पाए, इसके लिए इन्होंने ये सेक्शन लाई है। तो इस सेक्शन को मैं एक काम करता हूं, पहले मैं ऐसे पढ़ाऊंगा कि सबसे पहली चीज कि तीन चीजें इसमें आएगी बार बार। एक तो होगा तुम्हारा ओरिजिनल फंड जो कि बाहर का फंड है, और एक होगा रीलोकेशन। रीलोकेशन का मतलब क्या होगा, वो इंडिया में आ रहा है फंड करके, ठीक है। और तीसरा जो इंडिया में फंड बनेगा उसको बोलेंगे रिजल्टेंट फंड।
तो एक ओरिजिनल फंड, उसका रीलोकेशन इंडिया में हो रहा है और नया फंड जो बन रहा है उसको बोल रहे हैं हम रिजल्टेंट फंड करके, ठीक है। तो चलिए अपन बात करते हैं पहले ओरिजिनल फंड का मतलब क्या। ओरिजिनल फंड में जो पुराना फंड है उसको बोला ना इंडिया में आके आईएफएससी में फंड सेटअप करो ना, तो देखो वो ओरिजिनल फंड क्या है। Original fund means a fund establish और इनकॉर्पोरेटेड और रजिस्टर्ड आउटसाइड इंडिया। मींस ऐसा कोई फंड है जो establish, incorporate, registered outside India में है, ठीक है, हाँ, and which collect the fund from its member for investing it for their benefit and fulfil the following condition namely. तो पहला ओरिजिनल फंड क्या है, कोई ऐसा फंड है जो इंडिया के बाहर इनकॉर्पोरेट हुआ है, रजिस्टर्ड हुआ है और वो क्या करता है, अपने मेंबर से पैसा कलेक्ट करता है, इन्वेस्ट वगैरह करता है उनके बिहाफ पे। पहली condition, the fund is not a person resident in India, वो रेजिडेंट इन इंडिया, इंडिया का फंड नहीं है, बाहर का। दूसरा condition, fund is a resident of country और specified territory with which India has the DTAA और establish or incorporated or registered in the country or a specified territory as may be notified in the central government in this behalf। तो पहली चीज तो वो फंड किसी ऐसी कंट्री का है, रेजिडेंट है, जिसके साथ इंडिया का DTAA है, या फिर वो कंट्री ऐसी है जिसको इंडिया ने नोटिफाई किया है, इंडिया ने उसको जो है वो नोटिफाई किया है उस टेरिटरी को, तो वो चीज। तीसरी condition, The fund and its activity are subject to the applicable investor protection regulation in the country or specified territory where it is established or incorporated or as a resident and fulfill such other condition may be prescribed. तो वो जो फंड है उस पे वहां का इन्वेस्टर प्रोटेक्शन लॉ लगता है, मींस उस पर्टिकुलर कंट्री का जो इन्वेस्टर प्रोटेक्शन लॉ है वो उस पे लगता है, that is called your original fund. अब एक चीज समझना, रीलोकेशन का मतलब क्या होता है। तो रीलोकेशन से पहले अपन एक काम करते हैं, रिजल्टेंट फंड मींस जो इंडिया में फंड बनाना है उसको क्या बोलेंगे, तो रिजल्टेंट फंड। देखो resultant fund means a fund establish और incorporated in India in the form of a trust और अ कंपनी और एलएलपी। मींस इंडिया में आप फंड बनाइए, कौन से फॉर्म में होना चाहिए, या तो ट्रस्ट के फॉर्म में बना दीजिए, कंपनी के फॉर्म में बना दीजिए, एलएलपी के फॉर्म में बना दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और उसको लाइसेंस कौन सा लेना है, has been granted a certificate of registration of category 1 और 2 और 3 of the alternate investment fund. Means वो इंडिया में ऐसा ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड काम करेगा, या तो कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 या कैटेगरी 3 वाला। ये कैटेगरी 3 वाले तो कौन से होते हैं, जो आईएफएससी में लोकेटेड वाले वो। And has a regulated under the SEBI alternate investment fund 2012 और IFSC authority act and located in the IFSC. ये जो है ये तीनों आईएफएससी में लोकेटेड होने चाहिए करके, ठीक है। तो देखो मैंने क्या बोला, ओरिजिनल फंड फॉरेन कंट्री का फंड, उसको क्या करना है, रीलोकेशन करना है, इंडिया में आना है, रिजल्टेंट फंड बनाना है, जो alternate investment fund category 1, category 2 और कैटेगरी 3 के लाइक सर्टिफिकेट उसके पास होना चाहिए। अब रीलोकेशन का मतलब क्या होगा, तो रीलोकेशन में समझने की कोशिश करना, means transfer of asset of original fund. Original fund की जितनी भी असेट है, मींस ओरिजिनल फंड के जितने इन्वेस्टमेंट वगैरह है वो सब न्यू फंड को ट्रांसफर होंगे।
और इट्स होली ओन एसपीवी के investment to a resultant fund up to 31 March 2023 तक करना पड़ेगा। Where consideration for such transfer is discharged in the form of the share or unit or interest in the resulting fund to the। अब एक बात बताओ भैया, एक बात बताओ, पुराने फंड के जो इन्वेस्टर थे अब उसको नए फंड के शेयर मिलेंगे, मींस नए फंड के शेयर यूनिट या जो उनका मेंबरशिप राइट है वो नए फंड में मिलेगा, तो उनको कंसिडरेशन क्या मिलना चाहिए रिजल्टेंट फंड में? शेयर होल्डर बनेंगे और अ यूनिट होल्डर और interest holder of original fund, जो ओरिजिनल फंड में थे, in the same proportion in which the share और यूनिट और interest was held by such share holder और यूनिट होल्डर और interest holder in such original fund in lieu of their share unit और interest in the original fund. Means जिस प्रपोर्शन में उनका इंटरेस्ट पुराने वाले में था, नए वाले फंड में उसी प्रपोर्शन में उनको मिलना चाहिए। And the original fund in the same proportion as referred in sub clause 1 in respect of which the share or unit or interest in the is not issued by the resultant fund to the its shareholder or unit holder or interest holder. अगर मान लो वो जो चीज है लाइक like, क्या बोलते हैं, बहुत बार क्या होता है कि लाइक like, अगर मान लो यूनिट होल्डर को यूनिट्स वगैरह नहीं दे रहे तो जो आपका क्या बोलते हैं ओरिजिनल फंड है वो ओरिजिनल फंड को दिया जाएगा, जो ओरिजिनल फंड है, क्योंकि ओरिजिनल फंड की खुद की असेट भी तो हो सकती है। ओरिजिनल फंड की हो सकता है, जैसे for an example original fund की 80% असेट यूनिट होल्डर होल्ड करते थे और 20% ओरिजिनल फंड होल्ड करता था, तो ओरिजिनल फंड को जो है वो नए फंड में यूनिट्स वगैरह है वो राइट्स वगैरह मिलेगा। अब एक बात समझना, यहां पे समझते हैं इनको एग्जेम्पशन क्या मिलेगी, तो समझते हैं कोशिश करना। सबसे पहली चीज अपन एग्जेम्पशन समझते हैं, एग्जेम्पशन क्या मिलेगी। तो एग्जेम्पशन में पहला एग्जेम्पशन तो इन्होंने एक सेक्शन 47 में क्लॉज नंबर 7 एसी डाला, और ये क्या बोलता है कि any transfer on a relocation of capital asset by original fund to the resultant fund. Original fund ने रिजल्टेंट फंड को जो भी कैपिटल असेट ट्रांसफर की उसको ट्रांसफर नहीं माना जाएगा, कैपिटल गेन नहीं लगेगा। दूसरा, any transfer by the shareholder or a unit holder or interest holder in a relocation of capital asset being share, unit or interest held by him in the original fund in the consideration of share or unit interest in the resultant fund, तो कैपिटल गेन नहीं लगेगा। तो देखो ओरिजिनल फंड को एक तो कोई कैपिटल गेन नहीं लगेगा जब रिजल्टेंट फंड को सब असेट ट्रांसफर होगी, और दूसरा जो उसके यूनिट होल्डर शेयर होल्डर थे उसको कोई भी कैपिटल गेन यहां पे नहीं लगेगा। अब एक चीज समझना, यहां पे एग्जेम्पशन 1023 एफ एफ क्या बोलती है, अब ये एग्जेम्पशन समझते हैं। ये एग्जेम्पशन बोलती है कि कैपिटल गेन अराइजिंग और रिसीव्ड बाय नॉन रेजिडेंट और स्पेसिफाइड फंड। अब एक बात समझना, ये नॉन रेजिडेंट वर्ड यूज हुआ है ना, ये यूज हुआ है alternate investment fund category 1 और कैटेगरी 2 के लिए, और स्पेसिफाइड फंड यूज हुआ है, ये हुआ है alternate investment fund category 3 के लिए। ऐसा क्यों? क्योंकि एक बात बताऊं मैं आपको, देखो कभी भी जब आप इन्वेस्टमेंट फंड टॉपिक पढ़ते हैं हम डीटी वाले पार्ट में, तो इन्वेस्टमेंट फंड में जो कैटेगरी वन और कैटेगरी टू है ना, उसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट फंड, जो अपन ने टॉपिक पढ़ा हुआ। और उसमें आपको पता रहेगा पीजीबीपी को छोड़ के बाकी जितनी भी इनकम है वो किसके हाथ में टैक्सेबल होती है, यूनिट होल्डर के हाथ में। पीजीबीपी को छोड़ के बाकी जितनी भी इनकम होती है वो किसके हाथ में टैक्सेबल होती है, यूनिट होल्डर के हाथ में। तो यहां पे अगर ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड वन और टू है तो उसका यूनिट होल्डर नॉन रेजिडेंट होगा। तो नॉन रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो उसको कैपिटल गेन का एग्जेम्पशन दे रहे, कौन सा दे रहे समझने की कोशिश करना। और स्पेसिफाइड फंड में कैटेगरी थ्री, कैटेगरी थ्री वाला जो इन्वेस्टमेंट फंड होता है, अभी अपन ने पढ़ा था स्पेसिफाइड फंड करके, ठीक है, उसमें ऑल इनकम यूनिट होल्डर के हाथ में एग्जेम्प्ट होती है, जो भी टैक्स भरना है वो स्पेसिफाइड फंड ही भरता है, और I can say that alternate investment fund category three भरता है। तो देखो कैटेगरी थ्री वाला जो होता है ना, उसमें पूरी इनकम उस कैटेगरी थ्री वाले के हाथ में ही टैक्सेबल होती है, यूनिट होल्डर के हाथ में पूरी एग्जेम्प्ट होती है। लेकिन ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड वन और टू होता है ना, उसमें पास थ्रू स्टेटस होता है, means all income is taxable in hands of the unit holder. तो ये बात कर रहे हैं उस यूनिट होल्डर की, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड वो कैटेगरी वन और टू के लिए यूनिट होल्डर, और स्पेसिफाइड फंड इसका मतलब आपका कैटेगरी थ्री के लिए। ये लोग क्या बोलते हैं, देखो अगर कैपिटल गेन होता है arising or received by non-resident, non-resident means alternate investment fund category one और टू के जो यूनिट होल्डर है वो, और स्पेसिफाइड फंड मींस कैटेगरी थ्री वाला fund, on transfer of share of a company resident in India, अगर इंडियन कंपनी के शेयर बेचे और उसकी वजह से जो कैपिटल गेन हुआ वो कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट होगा। बट कैसे? On a transfer of share of company resident in India by the resultant fund और a specified fund to the extent attributable to the unit held by non-resident not being a PE of non-resident in India in a such a manner as may be prescribed, and such share were transferred from the original fund or from its wholly owned subsidiary special purpose vehicle to the resultant fund in relocation, and where the capital gain on such share were not charged to tax if that relocation has not taken place. अब एक बात बताओ, बड़ा सिंपल सी चीज है कि अगर मान लो पहले अगर वो रीलोकेशन नहीं होता तो उस केस में कोई टैक्स नहीं लगता, उसके हाथ में टैक्स नहीं लगता। अब रीलोकेशन होने के बाद मान लो यहाँ पे जो इंडियन कंपनी के शेयर बिके तो उस पर इंडिया में टैक्स लग रहा है, तो इंडिया में टैक्स लग रहा है तो इन्होंने बोला वो कैपिटल गेन को हम एग्जेम्प्ट कर देंगे। कैपिटल गेन को एग्जेम्प्ट करेंगे तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट है मींस ऑल्टरनेट इन्वेस्ट, आप ऐसे याद रखिए ना, जो इन्वेस्टमेंट फंड है, जो फंड है रिजल्टेंट फंड, रिजल्टेंट फंड के पास इंडियन कंपनी के शेयर है और इंडियन कंपनी के शेयर बेचने से जो भी इनकम होगी उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, मींस उस पर इंडिया में कोई कैपिटल गेन नहीं लगेगा। ये ऐसा इन्होंने एग्जेम्पशन यहां पे दे रखा है। वापस से पढ़ेंगे, कैपिटल गेन अराइजिंग और received by the fund, fund आप याद रखिए क्योंकि वाई इज नॉन रेजिडेंट और स्पेसिफाइड फंड वर्ड क्यों यूज किया है। ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड में क्या होता है, कैपिटल गेन लगता है किसके, पास थ्रू स्टेटस के थ्रू किसको लगता है, यूनिट होल्डर को, और यहां किसको लगता है, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड कैटेगरी थ्री के हाथ में टैक्सेबल होता है, इसके लिए इन्होंने ये वर्ड यूज किया है। आप ऐसा याद रखिए कि रिजल्टेंट फंड क्या कर रहा है, कैपिटल गेन होता है on transfer of share Of a company resident in India, means Indian company के शेयर है वो बिक रहे हैं बाय रिजल्टेंट फंड और स्पेसिफाइड फंड टू द एक्सटेंट उसकी यूनिट जो है फंड की यूनिट नॉन रेजिडेंट जितना हेल्ड करते हैं उस पे इंडिया में कोई भी टैक्स नहीं लगेगा करके, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि स्पेसिफाइड फंड का मतलब वही जो आपका जो सेक्शन टेन फोर डी में दे रखा है, दैट इज द कैटेगरी थ्री वाला, कैटेगरी थ्री वाला that is the specified fund. Original fund वगैरह क्या होता है वो अपने यहाँ पे दे रखा है। So this is one amendment, आप एक बार इसको पढ़ सकते हैं। अब एक बात समझना, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या रहेगा, जैसे फंड का रीलोकेशन हुआ पुराने फंड से नए फंड में तो उसकी कॉस्ट क्या रहेगी, अगर जो असेट मिली रिजल्टेंट फंड को उसकी कॉस्ट पुराने फंड की ले लेंगे, पीरियड ऑफ होल्डिंग भी पुराने फंड से। और एक बात समझना, जो शेयर होल्डर या यूनिट होल्डर को नए फंड की यूनिट मिली कॉस्ट किसकी लेंगे, पुराने वाले की, और अगर पीरियड ऑफ होल्डिंग है तो भी कहां से लेंगे, पुराने वाले से करके, ठीक है। So that is related to your cost of acquisition. So यहां पे यही Amendment थे नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में, और कोई Amendment नहीं थे। लेकिन नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में मैंने इस बार है ना एक ही चार्ट दिया है स्पेसिफाइड फंड से रिलेटेड, ये वाला ऑन द पेज नंबर, जिन जिन लोगों ने मेरे से क्लास क्लास में लिया है उनके लिए तो मैंने ऑलरेडी लाइक क्लास में ड्रॉ करा दिया था, बट जो लोगों के पास कॉम्पैक्ट रहेगा ये चार्ट आप एक बार देख के जाना। स्पेसिफाइड फंड, ये बार बार बोलते हैं ना, स्पेसिफाइड फंड में कैटेगरी थ्री वाला, कैटेगरी थ्री वाला ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड जो आईएफएससी में लोकेटेड है उसको बोला जाता है स्पेसिफाइड फंड। तो स्पेसिफाइड फंड की मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ ना, टेन फोर डी में इनकम कुछ एग्जेम्प्ट होती है, तो कौन सी एग्जेम्प्ट होती है कौन सी टैक्सेबल होती है वो मैंने यहाँ पे आपको बता रखा है। So this is your amendment related to the international taxation, सिर्फ इतने ही Amendment है और कोई Amendment नहीं है, ठीक है। चल, so thanks a lot people, और बाकी आप पढ़ाई करते रहो। इंटरनेशनल टैक्सेशन में ज्यादा Amendment नहीं है, यही वाले सब Amendment है बस, इससे अलावा कुछ नहीं। और Amendment इतने ईजी भी नहीं है कि आपको इजीली समझ में आ जाए, कम से कम आप दो तीन बार देखोगे तो आपको समझ में आएगा। और क्वेश्चन कुछ अभी तक आईसीएआई ने बना नहीं रखे हैं इस पे कोई क्वेश्चंस वगैरह, और मेरे को नहीं लगता इस पे कोई क्वेश्चन आने का चांस भी है। जो इस बार इंटरनेशनल टैक्सेशन के Amendment है उसमें सिर्फ एक तो इक्वलाइजेशन लेवी वाला और अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग वाला, वो दो Amendment ऐसे हैं जिसमें क्वेश्चंस बन सकता है, बाकी आपका क्वेश्चंस बनने का चांस नहीं है इंटरनेशनल टैक्सेशन में। Amendment पार्ट से, नॉर्मल पार्ट से ऑब्वियसली बनेगा, ठीक है। चलो, so thanks a lot people, that's enough for today from my side. और भैया पढ़ाई करते रहो घर के, ठीक है, फटाफट अच्छे से सीए बन जाओ। Thank you.